हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं मटर पनीर। ये मैंने ले लिए हैं आधा किलो पनीर के हिसाब से चार टमाटर और छोटे पाँच प्याज। इसको बड़े बड़े टुकड़े में हम काट लेंगे। इसमें थोड़ा पानी डालेंगे, आधा कप के बाद जिसको तीन सीटी आने तक उबालेंगे। टमाटर और प्याज गल चुका है। अब इसको हम मैसर से मैश कर देंगे। और प्याज हमारा मैश हो चुका है अच्छे से। अब इसको मैं कम आँच पे, मीडियम आँच पे रख दूँगी। अब उसमें हम तड़का डालेंगे। ये हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, दो तेज पत्ते, दालचीनी, एक खड़ी इलायची, तीन छोटी इलायची और कुछ लौंग और काली मिर्च। सरसों तेल डालेंगे। पहले मैं इसमें जीरा डालूँगी। सारे हम मसाले डाल देंगे। हो चुका है। अब मैं इसको ऊपर से भी डाल हम इसको मिक्स कर लेंगे। इसमें हम वन टेबल स्पून शुद्ध घी डालेंगे। इससे टेस्ट और अच्छी आती है। इसको मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। ये है हमारा पनीर मसाला। वन टीस्पून डालेंगे। लाल मिर्च पाउडर। अपने हिसाब से इसको डाल सकते हैं, जिसको कम तीखा पसंद है, कम डाले, ज़्यादा पसंद है वो ज़्यादा डाले। ये हल्दी पाउडर है। एक टीस्पून धनिया पाउडर। और हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। ये घर का बना हुआ है। मैं इसको बनाकर फ्रिज में स्टोर कर लेती हूँ। पंद्रह दिन चलता है आराम से। मैं आपको ये बनाना बताऊँगी अगले वीडियो में। इसमें ये आधा चम्मच देंगी मिर्च डाल देंगे कलर आने के लिए। इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाले हमारे जले नहीं। भून जाए आराम से। इसको भूनेंगे जब तक ये तेल न छोड़ दें। हमारा मसाला हो चुका है। अब इसमें पानी डालेंगे। ग्रेवी के हिसाब से पानी डालेंगे। इसमें आधा कप पानी और डालेंगे। थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। अभी ये ग्रेवी पक चुकी है, अब इसमें पनीर डालेंगे।
में ग्रेवी एकदम परफेक्ट है। थोड़ा सा दो मिनट के लिए इसको और पकाएँगे। ये हमारी सब्ज़ी अब हो चुकी है। गैस करेंगे बंद, सारे इंडक्शन। <laughs> अब इसमें धनिया डाल देंगे। हरा धनिया। अब हमारी सब्ज़ी तैयार है। अब इसको चावल के साथ, रोटी के साथ, किसी के साथ भी आप ट्राई कीजिए।